हाय एवरीवन, सो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एचसीएल की रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में। और first of all I hope आप लोगों को पता ही होगी प्रोसेस, अगर नहीं पता तो थोड़ी बहुत आपको मैं रिसोर्सेज के बारे में बताने वाला हूँ, थोड़ा बहुत हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जिससे आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। ओके, दूसरी एक और बात यह है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो so make sure you subscribe this channel, जिससे आपसे कोई भी चीज़ मिस नहीं होगी। Now talking about HCL recruitment process, यहाँ पर आपके दो रोल्स ऑफर किए जाते हैं। रोल्स है फर्स्ट जीटी। जीटी मतलब होता है ग्रेजुएट ट्रेनिंग, ठीक है। और इसमें एक बहुत बड़ा पंगा है, तो मैं आपको समझाता हूँ पंगा क्या है, ठीक है। ये आपका ग्रेजुएट ट्रेनिंग का रोल है। अब अगर आप देखोगे तो ऑफिशियल वेबसाइट पर ये लोग मेंशन करते हैं कि इसमें BA, BBA, BCom, BCA, BSc और बी फार्मा एलिजिबल है, बट ऐसा है नहीं। एक्चुअली मैं इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स, एमएससी, एमसीए सभी लोगों को इससे मेल आ जाते हैं जीटी के लिए। बट द थिंग is कि जो पे पैकेज मिलता है वो ग्रेजुएट ट्रेनिंग वाला ही मिलता है, मतलब 2.5 का पे पैकेज मिलता है, ठीक है। तो देखो एचसीएल को तो क्या ही दिक्कत होगी अगर आपका इतनी अच्छी क्वालिफिकेशन है और उसके बाद भी उसके बाद भी यहाँ पर, अ, अ, आप, अ, HCL टेक के लिए अपॉर्चुनिटी ला पा रहे हो इसके लिए, सो, अ, अ, उनको क्या प्रॉब्लम होगी। तो 2.5 के लिए ये लोगों के लिए भी यहाँ पर मेल चले जाते हैं। ओके, सो अगर आपको ग्रेजुएट ट्रेनिंग का मेल आ गया है तो आप ये मत समझना केवल ये इतनी ही डिग्रीज तक लिमिटेड है, ऐसा नहीं होता। बट इसका जो पे पैकेज है वो काफी ज्यादा कम होता है और इसमें, अ, सभी लोगों को मेल्स आ जाते हैं, इंजीनियरिंग वालों को भी आ जाते हैं, ठीक है। दूसरी जो अपॉर्चुनिटी है वो होती है GET, that is graduate engineer training. ये अपॉर्चुनिटी मतलब बेसिकली आप बोल सकते हो कि हाँ ये इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स के हिसाब से ठीक अपॉर्चुनिटी है और, अ, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स के लिए इसमें यहाँ पर मेल्स आते हैं। इसके लिए बीसीए और बीएससी वालों को मेल्स नहीं आते हैं। इसमें यहाँ पर B BTech, M E M tech वाले एलिजिबल है, एमसीए वाले भी एलिजिबल होते हैं। और ये बेसिकली जो अपॉर्चुनिटी होती है ये, अ, यहाँ पर पर्टिकुलरली इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स के लिए होती है, या फिर जिन लोगों ने 4 ईयर से ऊपर का ग्रेजुएशन किया हुआ है उन लोगों के लिए ये वाली अपॉर्चुनिटी जो होती है वो होती, ठीक है। सो रोल्स आपको समझ में आ गए। मेजरली ये दो ही रोल्स हैं, जीटी और जीईटी। तीसरा एक और रोल होता है पीजीईटी, लेकिन उसके लिए ऑन कैंपस में हायरिंग होती है, ऑफ कैंपस में नहीं होती है। सो इसलिए अभी मैं उसको कंसीडर नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। देन बात करते हैं जीटी की। सो, सबसे पहले जो जीटी की प्रोसेस है वो, अ, आप जीटी बोलो या फिर जीईटी बोलो, आप दोनों की प्रोसेस को लगभग सेम मान सकते हो। सबसे पहले ऑनलाइन टेस्ट होता है, फिर राउंड 2 ऑफ इंटरव्यू होता है, देन उसके बाद होता है राउंड, राउंड 3 एचआर इंटरव्यू, ठीक है। सो टोटल, आप ये मान सकते हो टोटल 3 राउंड्स में पूरी प्रोसेस डिवाइडेड है, राउंड 1, राउंड 2, राउंड 3। अब इसकी जो प्रोसेस है उसमें आपको क्वांट, लॉजिकल, इंग्लिश देखने को मिलेगा अगर आपको जीटी से मेल आया है, ठीक है, ग्रेजुएट ट्रेनिंग से अगर आपको मेल आया है। आपको सीएस एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे अगर आपको जीईटी से मेल आया है, मतलब ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग से मेल आया है, ठीक है। सो टोटली डिपेंडिंग अपॉन कि आपको किस पोजीशन के लिए यहाँ पर, अ, रिवर्ट्स आए हैं उसके हिसाब से यहाँ पर मेल्स आते हैं, ठीक है। सो क्वांट, लॉजिकल और इंग्लिश ये अपन का हो गया जीटी के लिए, सीएस एमसीक्यू हो गया जीईटी के लिए, ओके।
देन, uh, ये आपका फर्स्ट टेस्ट होगा, उसके बाद आपका टेक्निकल इंटरव्यू होता है, उसके बाद आपका एचआर इंटरव्यू होता है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं विद द मैथ्स। तो सबसे पहले जो मैथ्स है वो काफी ज्यादा बेसिक आता है। फर्स्ट ऑफ ऑल HCL में जो मैथ्स का लेवल है वो काफी ज्यादा बेसिक है, बिल्कुल मतलब एडवांस नहीं आता, बिल्कुल जो स्मॉल क्वेश्चंस होते हैं, छोटे क्वेश्चंस होते हैं मैथ्स के, अगर आप बेसिक प्रिपरेशन करोगे तो वही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इसके टेस्ट में। और, अ, जो कट ऑफ है इसका 70% के आसपास रह सकता है। एस क्वेश्चंस का जो लेवल है वो काफी ज्यादा ईजी होता है, तो आप 70% आसानी से क्वालिफाई कर पाओगे, आपको मतलब ज्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी, ठीक है। इसके लिए आपको ऐसा नहीं है कुछ बहुत ज्यादा प्रिपरेशन की जरूरत है, बस मैं एक ही चीज बोलूंगा कि अगर आपको क्वांट में कोई भी ऐसा टॉपिक है जो आपको नहीं आता, फॉर एन एग्जाम्पल जैसे कि, अ, एक कोई एग्जाम्पल लेते हैं मिक्सचर एंड एलिगेशन, ठीक है। अब मान लिया कि मिक्सचर एंड एलिगेशन आपको नहीं आता, तो बस आप इसके लिए यहाँ पर एक, एक दो वीडियोस देख लो, उतने से आपका काम बन जाएगा। लेकिन जो जनरल टॉपिक्स होते हैं आई थिंक आपको आते होंगे, जैसे परसेंट का टॉपिक होता है, एवरेज होता है, सम वाले टॉपिक होते हैं, तो आई थिंक आपको वो टॉपिक्स तो आते ही होंगे। तो उसके लिए बस आप मॉक टेस्ट दोगे तो आपका काम हो जाएगा। मॉक टेस्ट अभी मैं आपको शो कर दूंगा कि मॉक टेस्ट आपको कैसे देना है, आपको कैसे फ्री मॉक टेस्ट मिलेंगे, तो उसके बारे में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो आप केवल मॉक टेस्ट यहाँ पर प्रिपेयर करो, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपका काम बन जाएगा। देन बात करते हैं रीजनिंग की। सो, इसमें भी बेसिक लॉजिकल के क्वेश्चन आते हैं, 60 टू 70% तक का स्कोर आता है। इसका लेवल भी यहाँ पर काफी इजी रखा जाता है, अ, रीजनिंग का। सो, अ, डेफिनेटली इसकी भी आप यहाँ पर प्रिपरेशन कर सकते हो। और, अ, प्रिपरेशन करने के लिए जैसा मैंने आपको बताया, अगर कोई ऐसा टॉपिक है जो आपको नहीं आता, for an example sitting arrangement है, अब अगर आपको मान लो सिटिंग अरेंजमेंट नहीं समझ में आता कि क्या चीज है, तो आप इसकी वीडियो देख लो और इसको आप कंप्लीट कर लो, ठीक है। और जनरल बेसिक क्वेश्चंस तक आप कवर कर लोगे, बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लोगे तो आपका काम हो जाएगा, इतना कुछ डिफिकल्ट इसमें होता नहीं है। देन मॉक टेस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, इसका भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आप प्रिपेयर कर पाओगे लॉजिकल रीजनिंग के लिए भी। देन बात कर लेते हैं यहाँ पर इंग्लिश की। सो इंग्लिश थोड़ी सी एडवांस आ जाती है। सो, uh, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो मैथ्स और रीजनिंग है वो थोड़ा सा बेसिक ही लेवल का रहता है, इंग्लिश आपकी थोड़ी सी अच्छी लेवल की इसमें आ जाती है। कट ऑफ भी इसका थोड़ा सा हाई रह सकता है। सो मेक श्योर कि आप काफी अच्छी प्रैक्टिस करें इंग्लिश के लिए। इसके लिए आपको मॉक टेस्ट की लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में मिलेंगी। तो इसमें आपके जो ग्रामर के क्वेश्चंस होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं जनरली। जैसे इसमें आपका सेंटेंस करेक्शन होता है, जम्बल्ड सेंटेंस होता है, फिल इन द ब्लैंक्स होता है, वो सारी चीजें आपको यहाँ पर इंग्लिश में देखने को मिलती हैं। साथ साथ में जो मॉक टेस्ट की लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल के दूंगा, अभी शो करूंगा आपको कैसे क्या होती है, ठीक है। देन बात करते हैं सी एस एमसीक्यूज की। सो कंप्यूटर साइंस के एमसीक्यूज में ज्यादातर आपको प्रोग्रामिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। इसमें आपके कोड स्निपेट्स होते हैं। कोड स्निपेट्स का क्या मतलब है कि बेसिकली आपको कुछ, अ, कोड दिया है, कोड का ब्लॉक दिया है, उसमें हो सकता है कि आपको कोई लाइन ऐड करनी है या फिर आपको आउटपुट बताना है या आपको एरर ढूंढना है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। सो उस कोड के ऊपर बेसिकली आपको कुछ करना है, तो वो होते हैं कोड स्निपेट्स। फिर आता है डीबगिंग। डीबगिंग मतलब कोई कोड लिखा है उसमें कुछ लाइनें गलत है तो आपको उन लाइनों को करेक्ट करना है।
आउटपुट बेस्ड क्वेश्चन, आपको एक कोड दिया होगा उसका आपको आउटपुट बताना है। प्रोग्रामिंग रिलेटेड क्वेश्चन जिसमें आपके जनरल प्रोग्रामिंग रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, एल्गोरिथम्स रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, वो सब। बाकी फिर आपसे फंडामेंटल्स और लॉजिकल आउटपुट पूछे जा सकते हैं। फंडामेंटल्स में आपके वही सीएस फंडामेंटल्स जो होते हैं वो आपसे पूछे जा सकते हैं। लॉजिकल आउटपुट में आपके आ, कुछ आ, मतलब बेसिकली जैसे सपोज के कुछ ऑपरेशंस लिखे हैं, जैसे कि वन एंड एंड टू, सो इसका आउटपुट क्या होगा। सो इस प्रकार के जो कुछ कुछ क्वेश्चंस होते हैं उनको अपन लॉजिकल आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। फिर आपका टेक्निकल इंटरव्यू होता है, तो इस पे जाने से पहले सबसे पहले हम रिसोर्सेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सो, जैसा मैंने आपको बताया हुआ है, आप मॉक टेस्ट के लिए डायरेक्ट प्रिपेयर करना, तो मैं आपको ये लिंक आपको प्रोवाइड कराऊँगा मॉक टेस्ट की डिस्क्रिप्शन में। सो, अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको एप्टीट्यूड के टेस्ट मिलेंगे, वर्बल के टेस्ट मिलेंगे, लॉजिकल रीजनिंग के टेस्ट मिलेंगे, डेटा इंटरप्रिटेशन के टेस्ट मिलेंगे। सो, आप क्या कर सकते हो ना कि इनके मॉक टेस्ट दे सकते हो। तीस मिनट का टाइम है, टोटल दस सेट है। तो जब आप ये पूरे दस सेट फॉलो करोगे, दस सेट के क्वेश्चंस दोगे, तो I think आपकी काफी अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी, क्योंकि टोटल यहाँ पर दस सेट आपको मिलने वाले, तीस मिनट का टाइम है, बीस क्वेश्चंस हैं। सो प्रैक्टिस के हिसाब से काफी अच्छे हैं। सो ये सारे जो मॉक टेस्ट हैं इनके लिंक आपको मिल जाएंगे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में, जो मैं आपको शो कर रहा हूँ, ठीक है। और इनसे आप अपनी प्रिपरेशन काफी बढ़िया कर सकते हो। सो, ये, ये जो मॉक टेस्ट वाली है बाकी लिंक मैं आपको दे दूंगा। बाकी अगर आप देखोगे तो नीचे आपको यहाँ पर प्रोग्रामिंग के भी टेस्ट मिल जाएंगे। जैसे सपोज आपको सी प्लस प्लस के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, अगर आपको और किसी चीज़ के यहाँ पर मतलब क्वेश्चंस वगैरह प्रैक्टिस करने हैं तो आप डेफिनेटली इसको फॉलो कर सकते हो। तो ये फ्री मॉक टेस्ट है, सो डेफिनेटली इन सबको ट्राई करना है। इनकी लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कराऊंगा, ये आपके प्रिपरेशन में हेल्प करेगी। Then आगे बात करते हैं जरा टेक्निकल इंटरव्यू के बारे में। सो टेक्निकल इंटरव्यू में यहाँ पर आपसे सीवी रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मतलब बेसिकली आपका रेज्यूम से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Then programming से क्वेश्चन है जिसमें आपके uh, सारी की सारी प्रोग्रामिंग कवर हो जाती है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, एसक्यूएल, प्रोजेक्ट्स, बिहेवियर क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो आप अपना जितना भी सीवी है उसको अच्छे से पढ़ के जाना, प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेना, ऊप्स एसक्यूएल के क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेना, प्रोजेक्ट प्रिपेयर कर लेना, बिहेवियर क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेना। तो जो एचआर इंटरव्यू है उसमें आपके बेसिक बिहेवियर क्वेश्चंस मतलब सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। सो I hope आपको ये पूरी की पूरी प्रोसेस क्लियर हुई होगी। Thank you so much for watching this video.